दोस्तों सपन लोग की दुनिया में आप सब का पहत पहत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में पीला रंग देखना कैसा होता है दोस्तों कई भार सपने में हमें पीला रंग दिखता है पीला रंग, सुक शान्ती, एक आगरता, विध्या, भधिक उन्नती का माना जाता है जब सपने में हमें पीला रंग दिखाए देता है तो हमारे मन में सवाल उड़ता है कि आखिर हमें पीला रंग क्यों दिखाए दे रहा है यदि आपने भी सपनी में पीला रंग दिखता है तो यह किस और इशारा करता है आईए इस बारे में हम चर्चा करते हैं सपने में आप पीला रंग किसी भी रूप में देख सकते हैं किसी वस्तु के रूप में या फिर खुद को पीले कपड़े पहने हुए या किसी अन्यों को पीला वस्तु पहने हुए तो इसका क्या आर्थ हता है दोस्तो स्वपन जोती शास्त के अनुसार आदमी के लिए सपने में पीला कपड़ा पहनते हुए देखना बहुत ही अच्छा सपना माना जाता है क्योंकि स्वापन जोती शास्र का माना है कि यह सपना धन दोलत के बढ़ने का तता स्वास्ते अच्छी होने का सूचक होता है तो जब भी आप यह सपना देखे तो समझ लीजे कि यह सपना आपके लिए बड़ी असंकेत है और यह निकट भविशे में धन व्रदी होगी और आपका स्वास्ते अच्छा होगा इसके अलाबा यह सपना यह भी बताता है कि आपको जल्दी कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है यदि आप नोकरी करते हो तो आपको प्रमोशन देखे ऐसा कारे दिया जाएगा जिसमें ज़्यादा जिम्मेदारी है यदि आप बिजनस करते हैं तो आपको बिजनस में ज़्यादा जिम्मेदारी वाला प्रजक्त मिल सकता है यदि आप सपने में पीले रंग का कपड़ा देखते हैं या कोई वस्तू देखते हैं तो यह सपना संकेत करता है कि आप अपने जीवन में फ्यूचर में होने वाली घटनाओ को पहले से ही जानते हैं सपने में पीला रंग देखने का अर्थ यह भी होता है कि आपके अंदर की द्वेश की भावना दूर होने वाली है इसी किसी कारण से आपके अंदर द्वेश की भावना आ गई हो तो आप द्वेश की भावना दूर हो तो दोस्तों यह है ता मतलब सपने में पीला रंग देखने का उमेद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी ऐसी ही जानकारी के लिए जोड़े रही हमारे चैनल सोल जर्नी से मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों